नमस्कार दोस्तों तो इस वक्त कोंडा गाउं से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई हैं। अवैद संबंधों में मम्ता की हत्या युवती ने बॉइफ्रेंड के साथ मिलकर नवजात को तालाब में फेका, बिना शादी के बन गई थी माँ। सत्रा दिन बाद दोनों गिरफतार, चत्तीसगर के कोंड़ गाउं में अवैद संबंधों को छिपाने के लिए 23 साल की युवती ने अपने बॉइफ्रेंड के साथ मिलकर दो दिन के नवजात को मार डाला, बच्चे को जिंदा ही तालाब में फेक दिया, यहां डूबने से उ कई सालों से प्रेम प्रसंग चल रहा था, इस बीच वो गभरवती हो गई, उसने छिपते छिपाते 10 अगस्त को एक बच्चे को जन्म दिया, इसके बाद 11-12 अगस्त की रात हलबापारा के तालाब में फेक दिया, युवती ने पुलिस को बताया कि उसे डर था कि शादी स पहले वो मा बनी है, कहीं इसका राज न खुल जाए, हलबापारा के ग्रामीन 12 अगस्त की सुभा जब तालाब में नहाने गए थे, उस दोरान उन्होंने नवजात की लाश पानी में तेरते हुए देखी, इसकी सूचना SDOP भूपत सिंग को दी गई, मौके पर SDOP सहित जव पहुचे थे, इन्होंने नवजात को पानी से बाहर निकाला